Hello everyone, आदाब, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Exam Academy पर, जहां पर आप सभी को भारत के डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटी से आए हुए प्रोफेसर, associate professor और असिस्टेंट प्रोफेसर से रिलेटेड जो भी रिक्रूटमेंट निकल कर आता है उसका इन्फॉर्मेशन हम आप लोगों तक समय समय पर पहुंचाने का प्रयास करते रहते हैं। आज हम इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं केंद्रीय विश्वविद्यालय की तरफ से आए हुए नोटिफिकेशन के ऊपर। यहाँ यहाँ पर कुल टोटल पचहत्तर सीटों पर परमानेंट पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। हम वीडियो के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे कि फॉर्म को फिलअप करने के लिए क्या क्वालिफिकेशन मांगे जा रहे हैं, साथ ही साथ एप्लीकेशन फ़ीस और इस फॉर्म का इस फॉर्म का जो लास्ट डेट है, इन सभी चीज़ों को वीडियो के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। तो इस पोस्ट से संबंधित संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहें और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर जो लोग अभी नए हैं, कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरीके का जो भी इन्फॉर्मेशन हम आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते हैं वो आप तक समय पर पहुंचता रहे। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं tezpur university, जो कि एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। यहाँ से प्रोफेसर, associate professor और असिस्टेंट प्रोफेसर तीनों के लिए एप्लीकेशन फॉर्म इनवाइट किया गया है। तो जो लोग भी टीचिंग पोजीशन पर फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर फॉर्म को फिलअप करने का जो लास्ट डेट रखा गया है पंद्रह मई दो हज़ार चौबीस का डेट रखा गया है। पंद्रह मई से पहले आप लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आप लोगों को इनके official website W W W dot T E Z U dot E R N E T dot in पर विजिट करना होगा और यहीं से आप लोगों को एप्लीकेशन लिंक और साथ ही साथ ये जो नोटिफिकेशन है वो डाउनलोड करने को मिल जाएगा। इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आप लोगों को तेईस बाईस मार्च दो हज़ार चौबीस का वेट करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो का जो एप्लीकेशन लिंक है वो बाईस मार्च को इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर ओपन कर दिया जाएगा। आप इस फॉर्म को सी यू चयन पोर्टल से भी फिलअप कर सकते हैं, क्योंकि सी यू चयन पोर्टल भारत के जितनी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं उस उनका इन्फॉर्मेशन और साथ ही साथ फॉर्म को अप्लाई करने का जो लिंक है वो एक पोर्टल पर यहाँ पर मिल जाएगा। तो आप यहाँ से भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट के बारे में हमने ऊपर भी बात कर लिया है, पाँच पंद्रह मई दो हज़ार चौबीस तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और जो जिन पोस्ट पर यहाँ पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं आप देख सकते हैं बैकलॉग सीटों पर भी रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं और साथ ही साथ जो नॉर्मल वैकेंसीज़ हैं उस पर भी यहाँ पर रिक्रूटमेंट मांगे गए हैं। यहाँ पर अगर आप प्रोफेसर के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो आप लोग सिविल इंजीनियरिंग से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, electrical engineering, electronics and communication engineering, food engineering and technology, applied science, physics, chemical science, molecular biology and biotechnology, culture studies, social work, education, law, commerce, Assamese, design, foreign language, English, linguistics and language technology से यहाँ पर प्रोफेसर के पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। और जो टोटल यहाँ पर जो सीटें निकल कर आई हुई हैं वो बैकलॉग और नॉर्मल दोनों पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। बैकलॉग में यहाँ पर तकरीबन तेरह सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं, वहीं नॉर्मल सीटों पर यहाँ पर बाईस पोस्ट पर रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है। वहीं अगर हम एसोसिएट प्रोफेसर की बात करें तो एसोसिएट प्रोफेसर में भी बैकलॉग वैकेंसी और नॉर्मल वैकेंसी दोनों निकल कर आई हुई है। जो डिपार्टमेंट है जहां से रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं, computer science and engineering, electrical engineering, molecular biology and biotechnology, education, business administration, design, foreign language, commerce, mass communication and journalism से यहाँ पर पोस्ट मांगे जा रहे हैं। नौ सीटें यहाँ पर एसोसिएट प्रोफेसर बैकलॉग के लिए मांगी जा रही है, तेरह सीटें यहाँ पर नॉर्मल सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगे गए हैं। वहीं असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए यहाँ पर mechanical engineering, chemical engine chemical science, education, food engineering and technology, mass communication से रिलेटेड सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। और बैकलॉग की जो सीटें यहाँ पर हैं बाईस सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है। वहीं चालीस सीटें यहाँ पर असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए नॉर्मल पोस्ट पर मांगे जा रहे हैं। मिनिमम क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो अगर आप असिस्टेंट प्रोफेसर का फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन मांगे जा रहे हैं उसमें फॉर इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी से अगर आप फॉर्म अप्लाई किए हैं तो उसके लिए आप लोगों को B E B E B Tech B S and M E M Tech M S integrated M Ed relevant किसी भी ब्रांच से आप लोगों को फर्स्ट डिवीज़न के साथ पास आउट होना ज़रूरी है। साथ ही साथ जो डिज़ाइन से फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं bachelor in bachelor degree design में आप लोगों के पास होना ज़रूरी है, या फिर इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी से आपने first division master degrees qualify किया हुआ है तो आप एलिजिबल हैं फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। यहाँ पर नेट या फिर जे आर एफ से संबंधित कोई भी क्वालिफिकेशन मेंशन नहीं किया गया है, तो अगर आप लोगों ने रिलेटेड सब्जेक्ट में मास्टर डिग्री पास आउट किया हुआ है तो भी आप एलिजिबल हैं। वहीं एसोसिएट प्रोफेसर के लिए बैचलर डिग्रीज़ के साथ साथ आप लोगों के पास पी एच डी भी मांगी गई है। साथ ही साथ आप लोगों के पास आठ साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है, टीचिंग, रिसर्च या फिर इंडस्ट्री से रिलेटेड आपके पास एक्सपीरियंस हो। वहीं प्रोफेसर के लिए यहाँ पर दस साल का दस साल का एक्सपीरियंस रिलेटेड सब्जेक्ट में मांगे गए हैं। बाकी सारे क्वालिफिकेशन सेम ही यहाँ पर होने वाले हैं। अप्लीकेशन फ़ीस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई करने के लिए जो अप्लीकेशन फ़ीस रखे गए हैं एक हज़ार रुपये यहाँ पर अप्लीकेशन फ़ीस मांगे गए हैं। वहीं S C S T P W D categories के जो कैंडिडेट हैं उनको यहाँ पर एक भी रुपये अप्लीकेशन फ़ीस नहीं देना होगा, उनको पूरी तरीके से फ़ीस में एग्जेम्प्टेड कर दिया गया है। तो यहाँ पर अगर हम सैलरीज़ की बात कर लें तो अगर आप प्रोफेसर के लिए फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं और यहाँ से अपॉइंट कर लिया जाते हैं तो जो एकेडमिक पे लेवल है फोर्टीन का यहाँ पर है।
एक लाख चौवालीस हज़ार दो सौ रुपये से आपकी एंट्री सैलरी यहाँ पर स्टार्ट कर दी जाएगी। वहीं अगर आप एसोसिएट प्रोफेसर के लिए फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर एक लाख इकतीस हज़ार चार सौ रुपये से एंट्री सैलरी स्टार्ट कर दी जाएगी। और असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए यहाँ पर सत्तावन हज़ार सात सौ रुपये से आपकी एंट्री सैलरी स्टार्ट कर दी जाएगी। तो यहाँ पर जो पोस्ट हैं परमानेंट सीटों पर निकल कर आए हुए हैं, तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं फॉर्म को अप्लाई करने के लिए तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन जो है बाईस मार्च दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट कर दिया जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। इस तरीके का और भी इन्फॉर्मेशन हम आप लोगों तक समय समय पर पहुंचाते रहते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए thank you so much.